नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ Jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे आपके maths pedagogy के practice set की बात करेंगे और ये practice set नंबर आपका फोर्थ है और इस practice set में आपके pedagogy के महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्नों को कंबाइन किया गया है जो सिलेक्शन के लिस्ट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारे यहाँ पे आपके मॉडरेट क्वेश्चनों को भी शामिल किया गया है और महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी शामिल किया है जो प्रत्येक टीटी एग्जाम पर पूछे जाते हैं। और इसके पहले जो है आपके practice set सभी सब्जेक्ट के चल रहे हैं जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी, तो ज्वाइन कीजिए। प्रत्येक अभ्यास प्रश्न पत्र को अटेंड कीजिए, practice set को अटेंड कीजिए, प्रैक्टिस पेपर को अटेंड कीजिए, अपने तैयारी को बेहतर कीजिए। चलिए पंद्रह प्रश्नों में से आप लोगों का जितना भी फीडबैक हो आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है कि गणित शिक्षण में त्रुटियों के विश्लेषण हेतु अपेक्षित अधिगम सफलता किसकी शिक्षण दक्षता पर निर्भर करती है? शिक्षक की, छात्र की, अभिभावक की, प्रधानाचार्य की। सभी नीचे कमेंट कीजिएगा, मेरे सभी शिक्षक बंधु, भाई बहन, गृहिणी सभी कमेंट कीजिएगा। तो गणित शिक्षण में त्रुटियों के विश्लेषण हेतु अपेक्षित अधिगम सफलता किसकी शिक्षण पर या किसकी शिक्षण दक्षता पर निर्भर करती है? वह होती है शिक्षक की दक्षता पर निर्भर करती है, क्योंकि गणित शिक्षण में जो त्रुटियां होती हैं उनके विश्लेषण हेतु अपेक्षित अधिगम की सफलता जो है शिक्षक के शिक्षण दक्षता पर निर्भर करती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न क्या पूछा गया है? निदानात्मक परीक्षणों से ज्ञात किया जा सकता है। दोस्तों जो निदानात्मक परीक्षण होते हैं उनसे छात्रों के लिए कठिनाई के क्षेत्र एवं उनके द्वारा की जाने वाली विशेष प्रकार की त्रुटियां ज्ञात की जा सकती हैं। छात्रों के गणितीय पृष्ठभूमि का अभाव या छात्रों के गणित के प्रति रुचि होना या छात्रों के लिए गणित का कठिन होना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो निदानात्मक परीक्षणों से क्या ज्ञात किया जाता है, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। तो निदानात्मक जो परीक्षा होती हैं इनसे दोस्तों छात्रों के लिए कठिनाई के क्षेत्र एवं उनके द्वारा की जाने वाली विशेष प्रकार की त्रुटियां ज्ञात की जाती हैं निदानात्मक परीक्षण के द्वारा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं तीसरा प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। उपचारात्मक शिक्षण आवश्यक है, मंदबुद्धि बच्चों के लिए आवश्यक है, पिछड़े बच्चों के लिए आवश्यक है, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए है, या ये सभी के लिए आवश्यक होता है। देखिए उपचारात्मक शिक्षण होता है, ठीक है, तो उपचारात्मक जो शिक्षण होता है वह आपके मंदबुद्धि बच्चों के लिए भी होता है, पिछड़े बच्चों के लिए भी होता है और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए भी होता है। अर्थात ये सभी वाला फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा।
फोर्थ नंबर प्रश्न दिया गया है साथियों कि गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय क्या होता है? ज्यामिति के प्रमेयों और उनके प्रमाणों को स्वतंत्र रूप से सृजन करना, विद्यार्थियों को गणित समझने में सहायता करना, या उपयोगी क्षमताओं को विकसित करना, या बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना। सभी कमेंट कीजिएगा। तो गणित की शिक्षा का जो मुख्य ध्येय होता है साथियों, वह होता है बच्चों की गणितीय प्रभाव प्रतिभाओं का विकास करना। क्या होता है दोस्तों? गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय जो होता है, कहते हैं आपका ध्येय क्या है, आपका मन क्या है, आपके विचार क्या हैं। इसी प्रकार गणित की शिक्षा का जो मुख्य ध्येय होता है वह बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना होता है। सभी कमेंट कीजिएगा यहाँ पे प्रत्येक प्यारे प्यारे भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है गवर्नमेंट टीटी एग्जाम को क्रैक करना, एग्जाम को फतेह करना, सभी कमेंट कीजिएगा। तो गणित शिक्षण के दौरान बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व एक शिक्षक को किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना आवश्यक है? आप सभी के लिए प्रश्न है कि मान लीजिए आपकी नियुक्ति होती है, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनते हैं, तो गणित शिक्षण के दौरान जो है बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व जो है आप किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना आपको आवश्यक होगा? संबंधित पाठ के उद्देश्य का ज्ञान, संबंधित पाठ की शिक्षण विधियों का ज्ञान, संबंधित पाठ के प्रश्न बैंक का ज्ञान, या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। तो आप जानते हैं, समझते हैं कि गणित शिक्षण के दौरान बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व एक शिक्षक को किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए? संबंधित पाठ के उद्देश्य का ज्ञान प्राप्त कर लेना चाहिए। पहला ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। छठा प्रश्न क्या दिया गया है, जो आप लोगों की स्क्रीन पर प्रश्न दिया गया है। प्रश्न बहुत ही अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, समझिएगा, मॉडरेट क्वेश्चन है। इसी प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम पर पूछे जाएंगे या इनसे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे। आकृतियों की इकाई से अध्यापक विद्यार्थियों से आकृतियों के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहता है। इससे निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य जो है प्राप्त किया जा सकता है? देखिए प्रश्न को समझिएगा कि आकृतियों की इकाई से किससे, ध्यान दीजिएगा, आकृतियों की इकाई से अध्यापक विद्यार्थियों से आकृतियों के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य प्राप्त किया जा सकता है? अनुप्रयोग, ज्ञान, समझ बोध या रचना या सृजन। देखिए यहाँ पे बात की गई है आकृतियों की इकाई की बात कर रहे हैं, और अध्यापक जो है विद्यार्थियों से आकृतियों के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहता है। तो रचना करने के लिए कहता है जो हमारा फोर्थ ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, रचना या सृजन ही होगा। इससे क्या, किस उद्देश्य की प्राप्ति होती है? रचना और सृजन के उद्देश्य की प्राप्ति होती है। ठीक है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, वर्तमान पाठ्यक्रम का दोष है पुस्तकीय ज्ञान पर बल, विषयों में सह संबंध का भाव, लचीलेपन का भाव या उपरोक्त सभी। तो आप जानते हैं कि वर्तमान जो आपका पाठ्यक्रम है इसका जो दोष है साथियों, पुस्तकीय ज्ञान पर बल ज़्यादा दिया जाता है, विषयों में सह संबंध का अभाव है, लचीलेपन का भाव है, अर्थात ये जो तीनों दिए गए हैं वर्तमान पाठ्यक्रम के, ये तीनों दोष हैं। तो डी ऑप्शन हमारा उपरोक्त सभी वाला सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न मित्रों पूछा जा रहा है, कोठारी आयोग के अनुसार मूल्यांकन किस प्रकार की प्रक्रिया है? आपकी एकांकी है, सतत है, उपयोगी है, अनुपयोगी है। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे सभी प्यारे मित्र शिक्षक बंधु, आपका एक एक कमेंट आपके स्कोर को प्लस करता जाता है और सिलेक्शन में गणित में 25 प्लस के स्कोर के लिए आप लोग सभी अग्रसर कर रहे हैं। जी हाँ, कोठारी आयोग के अनुसार मूल्यांकन किस प्रकार की प्रक्रिया है साथियों? मूल्यांकन सतत प्रक्रिया है। जी हाँ, B option is the right answer हो जाएगा। नाइन्थ नंबर प्रश्न जो आप लोगों के स्क्रीन पर है कि निम्न में से कौन मूल्यांकन का सोपान है? इनमें से मूल्यांकन का सोपान जो है अधिगम अनुभव की योजना बनाना, शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण व शिक्षण उद्देश्यों को परिभाषित करना। तो आप जानते हैं यहाँ पे मूल्यांकन के सोपान की बात कर रहे हैं, तो मूल्यांकन को सोपान जो होता है अधिगम अनुभव की योजना बनाना भी होता है, शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण करना व शिक्षण उद्देश्यों को परिभाषित करना भी होता है। अर्थात ये सभी वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। ये सभी जो है मूल्यांकन के सोपान कहलाएंगे। दसवां प्रश्न जो स्क्रीन पर है, गणित की भाषा एवं प्रकृति अन्य विषयों की अपेक्षा है अधिक कमजोर है, अधिक लचीली है, अधिक सुदृढ़ है या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। Jaiswal sir आप सभी के प्रत्येक कमेंट का फीडबैक को सम्मान करते हैं और सम्मान भी करते हैं। आप सभी के माता-पिता को Jaiswal sir का प्रणाम है। गणित की भाषा एवं प्रकृति का अन्य विषयों की अपेक्षा होती है अधिक सुदृढ़ होती है। क्या होती है? गणित की भाषा जो होती है एवं प्रकृति जो है अन्य विषयों की अपेक्षा सुदृढ़ होती है। ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। दस प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं, पांच प्रश्न और करेंगे, टोटल यहाँ पे हम पंद्रह प्रश्न कंप्लीट करने जा रहे हैं। इनमें से किसने कहा है कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? हॉगवेन, स्किनर, लॉक या बेज-, बेंजामिन पेरिक। ये क्वेश्चन मुझे लगता है नब्बे परसेंट आने के चांसेज हैं इस एग्जाम पर, इसलिए ध्यानपूर्वक इस प्रश्न को समझिएगा। ठीक है, दिल से आवाज़ आ रही है, कोई कोई मुझे बताया नहीं है, दिल से कोई, कोई कभी कभी आपके भी दिल से आता है कि नहीं ये प्रश्न आना चाहिए। ठीक है, वैसे ही हमारे भी दिल से आवाज़ निकल रही है दोस्तों, माँ सरस्वती जी की कृपा है, हो सकता है ये प्रश्न आ जाए, बहुत ही अच्छा है। तो गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं, यह कथन बे-, बेंजामिन पेरिक का है, नोट कर लीजिएगा।
अगला प्रश्न है, गणित की भाषा का अंग है सूत्र, संख्या, संख्यांक चर, संकेत या सभी। सभी कमेंट कीजिएगा। देखिए अक्सर होता होगा, आपने बचपन में देखा होगा क्लास में कि हमारे जो टीचर क्लास बताते थे कि इसको पढ़ लीजिएगा आता होगा, और हम एग्जाम में देखते थे कि वो प्रश्न लगभग 99% चांस होते थे, ठीक है, कि प्रश्न आता ही आता है। तो कहीं ना कहीं एक पढ़ाने का अनुभव या कह सकते हैं कुछ चीज़ें हो जाती हैं, कभी-कभी अचानक बोलने का वह मुँह से निकल जाता है तो बहुत ही ठीक है। तो अच्छी चीज़ें हैं, इनको नोट कर लेना चाहिए क्योंकि बार-बार नहीं मिलता है, मौका भी बार-बार नहीं मिलता है। तो गणित की भाषा किसका अंग है साथियों? तो गणित की भाषा जो सूत्र का भी अंग, अंग कहलाएगा, संख्या संख्यांक चर का भी है और संकेत का भी कहलाएगा। अर्थात यह डी वाला हमारा हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा कि गणित का भाषा जो अंग है सूत्र भी है, संख्या संख्यांक चर भी है और आपका संकेत भी है। अगला प्रश्न है साथियों, गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है आकृति बनाने में, दहाई के रूप में, देखने की जिज्ञासा के लिए या सैकड़ा रूप में। सभी कमेंट कीजिएगा। बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है कि गणित शिक्षण में सहायक सामग्री का जो है उपयोग किया जाता है, किस पर किया जाता है? सभी जानते हैं आकृति बनाने में किया जाता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इससे संबंधित बहुत ही अच्छा टॉपिक पढ़ लेते हैं। देखिए शैक्षणिक सहायक जो सामग्रियां होती हैं, अध्यापक के दौरान पाठ्य सामग्री को समझाते समय शिक्षक जिस सामग्री का प्रयोग करता है वह सामग्री शैक्षणिक सहायक सामग्री कहलाती है, जिसको उपयोग बच्चे की क्षमता और योग्यता के अनुसार किया जाता है। जैसे आपका चौक हो गया, डस्टर हो गया, ब्लैक बोर्ड हो गया, चित्र हो गया, चार्ट हो गया। ये क्या होती है? ये शिक्षक की सहायक सामग्रियाँ हैं शिक्षण करते समय। और शैक्षणिक सहायक सामग्री की परिभाषा क्या है आपके बटन के अनुसार कि श्रव्य दृश्य सामग्री का वह संवेदी पदार्थ या काल्पनिक वस्तुएँ जो अधिगम को प्रारंभ एवं प्रेरित करती हैं तथा उसे पुनर्बलन प्रदान करती हैं, शैक्षणिक सहायक सामग्री कहलाती हैं। और शैक्षणिक सहायक सामग्री के प्रकार की बात करें, इनको दोस्तों आपके श्रव्य सहायक सामग्री, दृश्य सहायक सामग्री, दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री और क्रियात्मक सहायक सामग्री, चार यहाँ पे सहायक सामग्री पर वर्गीकृत किया गया है। इन चारों की बात करेंगे। सहायक आपका जो श्रव्य सहायक सामग्री है, इसमें radio, tape recorder, gramophone, loudspeaker और लिम्बाफोन आता है। ठीक है, लिम्बाफोन कई बार देखा होगा, ये किसका उदाहरण है? श्रव्य सहायक सामग्री का उदाहरण है। दूसरा आता है आपका दृश्य सहायक सामग्री, इसमें आता है चित्र, चार्ट, ग्राफ, मानचित्र, ग्लोब, पोस्टर, बोर्ड, पाठ्य पुस्तक, जिसको हम देख केवल सकते हैं। ठीक है, तो वह हमारी दृश्य सहायक सामग्री होती है। और तीसरा आता है दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री, जिसे हम देख भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। इसमें टेलीविज़न और कंप्यूटर और मोबाइल भी आपका आ जाएगा।
चौथा है आपका दोस्तों क्रियात्मक सहायक सामग्री, जिसमें क्रिया होती है, जैसे रोल प्ले, मेले, प्रदर्शनियाँ, भ्रमण, प्रयोगशाला ये आदि, ये क्रियात्मक सहायक सामग्री कहलाएंगे। और शिक्षण सहायक सामग्री के कभी-कभी महत्व भी पूछ लिए जाते हैं। तो शिक्षण सहायक सामग्री के महत्व क्या है कि यह विषय वस्तु को सरल, रुचिकर, स्पष्ट, प्रभावशाली तथा स्थायित्व बनाती है, पठन पाठन में नवीनता लाती है, यह रटने की प्रवृत्ति को कम करती है। जी हाँ, शिक्षण सहायक सामग्री के महत्व हैं, यह रटने की प्रवृत्ति को कम करती है और यह विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण को बढ़ावा देती है और यह कक्षा में अनुशासन बना रहती है, बनाए रखती है, क्योंकि बच्चों में रुचि पैदा करती है और कक्षा में नियमित उपस्थिति भी आपके बढ़ती है। ये होती है शिक्षण सहायक सामग्री के महत्व की बात करेंगे। दो प्रश्न इनको भी कंप्लीट करते हैं, इस practice set को कंप्लीट करते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपा रूपरेखा NCF national curriculum framework 2005, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कणा का एक तरीका शामिल होता है। इस दृष्टिकोण को किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। विद्यार्थी को विशेष कोचिंग देना, खोजबीन उपागम का प्रयोग करना, हस्तचालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं को वास्तविक जीवन से जोड़ना, विद्यार्थियों को चर्चाओं में शामिल करना। तो हमें लगता है बी ऑप्शन सही होना चाहिए, क्योंकि एनसीएफ 2005 मानती है कि गणित में चिंतन और तर्कना एक तरीका शामिल होता है। तो इस दृष्टिकोण से हम देखते हैं कि जो ऑप्शन नंबर बी दिया गया है, इस सारा हमें कुछ यहाँ पर मिल रहा है कि खोजबीन उपागम का प्रयोग करना, हस्तचालकों का प्रयोग करना, संकल्पनाओं को वास्तविक जीवन से जोड़ना, विद्यार्थियों को चर्चाओं में शामिल करना। तो बी ऑप्शन में जो दिया गया है तर्कणा और तरीका शामिल दोनों है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, आपका प्रत्येक फीडबैक कमेंट सर्वोपरि है, शर्मान है। और इस practice set का पंद्रहवां प्रश्न, सभी जानते हैं पंद्रह आपके कंसेप्ट के प्रश्न आते हैं और पंद्रह आपके pedagogy के प्रश्न आते हैं। और मैं बता देता हूँ pedagogy के कठिन प्रश्न आते हैं, इसलिए pedagogy कंसेप्ट मुझे पता है आठ से दस नंबर आप लोग नॉर्मली इतना ला ही लेंगे, लेकिन pedagogy की बात आती है वहाँ पे कठिनता आती है। तो गणित को पाठ्यक्रम में विशेष स्थान देने का प्रमुख कारण क्या होता है? बच्चों में तार्किक दृष्टिकोण पैदा करना, बच्चों का समाजीकरण करने में, बच्चों का चरित्र विकास करने में, या उपरोक्त सभी। तो आप जानते हैं कि गणित को पाठ्यक्रम में विशेष देने, ध्यान देने का जो प्रमुख कारण है, बच्चों में तार्किक दृष्टिकोण पैदा करना, बच्चों का समाजीकरण करने में, बच्चों का चरित्र विकास करने में, अर्थात ये तीनों में उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक मॉक क्वेश्चन आपके लिए ले रहे हैं, सभी यहाँ पे कमेंट करके बताइएगा इस प्रश्न का फीडबैक क्या होगा कि गणित सभी विज्ञानों का सिंह द्वार व कुंजी है, यह कथन बेकन का है, न्यूटन का है, स्किनर का है या कॉमेट का है। सभी कमेंट करके बताइएगा, इस मॉक क्वेश्चन का आंसर होगा। साथ ही साथ ये पंद्रह maths pedagogy आपके गणित शिक्षा शास्त्र के पंद्रह में से आप लोगों को फीडबैक क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। और हम आपके साथ Jaiswal sir जल्द मिलते हैं अगले practice set प्रैक्टिस पेपर पर। तब तक के लिए सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।